जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा और ये सारी जानकारियां जुड़ी है इन डॉक्यूमेंट के बेस पर, इन लेटरों के आधार पे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देखेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारी, अच्छी जानकारियां अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से और pension से जुड़ी जो प्रॉब्लम आती है उसका भी सोल्यूशन किया जाता है बीच बीच में। चलते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, विस्तार से जानकारी लेते हैं। सबसे पहला लेटर है दोस्तों भारत पेंशनर समाज का, जो लिखा गया है secretary government of India department of pension and pension welfare को। और दोस्तों लिखा गया है फाइनेंस सेक्रेटरी को, secretary expenditure department of expenditure को। ये लिखा गया है लेटर 21 April 2024 को। ये लेटर है आपके commutation के पीरियड को कम करने के लिए। जैसा आपको पता है आपका जो commutation है वो काटा जा रहा है अभी 15 साल तक, लेकिन इसमें डिमांड करी गई है कि जो उसका पीरियड है उसे कम कर दिया जाए, लगभग 12 साल कर दिया जाए, ताकि आपको ज्यादा पैसा ना देना पड़े भारत सरकार को। इसमें दोस्तों सीधा सा आपको ही नुकसान है। अगर आप commutation 15 साल तक देते हैं, आपकी pension में से वो काटा जाता है 15 साल तक, सीधा सा इसमें आपको नुकसान है। तो दोस्तों इसमें कुछ पॉइंट लिखे गए हैं जो उठाए हैं भारत पेंशनर समाज ने। क्या लिखा है दोस्तों इसमें? पहला पॉइंट, आउटडेटेड पैरामीटर। जी हाँ दोस्तों, जो commutation का फॉर्मूला है या वो टेबल है वो बहुत पुरानी टेबल है, इसलिए इसका कुछ पीरियोडिक रिव्यू करना चाहिए हर एक 5 साल बाद। उस टेबल में कुछ चेंज करना चाहिए, जो commutation वैल्यू है उसमें चेंज करना चाहिए, जो commutation फैक्टर है उसमें चेंज करना चाहिए। जिस तरीके से orop रिवाइज होती है हर एक 5 साल बाद, उसका रिव्यू होता है, ऐसी ही जो commutation टेबल है उसका भी रिव्यू होना चाहिए। फिर दोस्तों इम्प्रॉपर रिकवरी पीरियड। जी हाँ दोस्तों, जो पीरियड है रिकवरी का उसे कम किया जाना चाहिए और किसके बेस पर होना चाहिए? वो होना चाहिए रेट्स के आधार पे, इंटरेस्ट रेट के आधार पे, जिस बेस पर गवर्नमेंट आपसे पैसा ले रही है, आपकी pension में से commutation वो काट रही है। फिर दोस्तों नीड फॉर पीरियोडिक रिवीजन, ये मैंने आपको समझा ही दिया। commutation जो टेबल है उसमें भी चेंज होना चाहिए, कुछ रिवीजन होना चाहिए जिससे पेंशनर को नुकसान ना हो। Discrepancy in CF calculation, commutation का जो फैक्टर है उसमें बहुत सी गलती है, यानी आप ज्यादा इंटरेस्ट रेट से भारत सरकार को पैसा दे रहे हैं commutation पे, तो 15 साल का जो पीरियड है वो काफी लंबा पीरियड है, इसलिए उसे घटाकर 11 साल या फिर 12 साल होना चाहिए। तो इस पीरियड को दोस्तों कम करने की मांग रखी गई है। Restoration of the commuted portion of pension after 12 year instead of the current 15 years, 15 years को हटाकर 12 साल करने की मांग करी गई है भारत पेंशन समाज के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, तो पहली चीज तो दोस्तों ये थी। दूसरी जानकारी मैं आपको दूंगा, ये बॉली ऑडियो क्लिप commutation pension के बारे में जो आप 11 साल बाद बंद करवा सकते हैं। दोस्तों सोशल मीडिया पे एक खबर वायरल हो रही है, बल्कि बहुत से यूट्यूब चैनल या फिर न्यूज़पेपर वाले बता रहे हैं कि आप इस जजमेंट को लेकर आप अपना commutation का पीरियड कम करवा सकते हैं। यानी जो आपके पंद्रह साल तक काटा जा रहा है commutation, आप जजमेंट दिखाकर, कोर्ट का जजमेंट दिखाकर आप उसे कम करा सकते हैं। दोस्तों ऐसा नहीं है, क्योंकि जो जजमेंट आता है वो सिर्फ उन्हीं पेंशनर के लिए होता है जो कोर्ट में केस डालते हैं, हर एक पेंशनर के लिए नहीं होता। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि जिसके फेवर में वो जजमेंट गया है आप उसे लेकर अपना commutation कम करवा सकते हैं, ऐसा नहीं होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। अगर आपको कुछ कम करवाना है तो इसके लिए आपको सेपरेट केस करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों भारत सरकार ने इस पर कोई सेपरेट ऑर्डर नहीं निकाले। ये दोस्तों नीतिगत पॉलिसी है, इंटरनली इसमें चेंज करना होगा भारत सरकार को, तभी सबके लिए वो लागू होगा। लेकिन जो भी जजमेंट आते हैं, चाहे वो commutation पे हो या फिर नोशनल इंक्रीमेंट पे हो, वो अभी तक उन्हीं पेंशनर के लिए जो कोर्ट केस करते हैं, जो जीतते हैं पेंशनर, उन्हीं के लिए वो लागू होता है, हर एक पे नहीं। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि अगर दूसरे ने केस कर रखा है मैं उसका जजमेंट लेकर अपना काम करवा लूं, ऐसा नहीं होगा। तो जितने भी आपको बताया जा रहा है सोशल मीडिया पे वो गलत खबरें हैं। जो commutation का पीरियड जिसके लिए रिस्टोर करा गया है, कम करा गया है, वो कुछ सेलेक्टेड पेंशनर है, वो अफेक्टेड पार्टी है जिन्होंने कोर्ट केस करके वो जीता है केस, पैसे दिए वकीलों को, इसलिए वो हर एक पर अप्लाई नहीं होगा। तो कृपया करके आप अभी कुछ मत करिए, नहीं तो वकील आपसे पैसा भी खा जाएंगे और आपको कुछ नहीं मिलेगा। जब भारत सरकार देगी तो वो आगे देगी, देना होगा तो वो हर एक को दे पाएगी। तो फिलहाल आप अभी शांत बैठे रहिए। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों एक मेसेज है काफी इंपॉर्टेंट। दोस्तों ये मेसेज आता है सोशल मीडिया पे। Sparsh के सभी पेंशनर को सूचित किया जाता है कि April की pension खाते में आने के बाद pension की सही से जांच करें। जैसा आपको पता है कल है 30 April, Sparsh की तरफ से April की pension आपके खाते में डाली जाएगी। दोस्तों जब आपके खाते में pension आएगी तो उसे सही तरीके से आप जांच कर ले, यानी जो आपके पास मेसेज आया वही pension आपके खाते में आनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ये Sparsh के आप इंस्ट्रक्शन बोल सकते हैं या फिर आप pcda के इंस्ट्रक्शन बोल सकते हैं। यानी जो भी आपके खाते में pension आती है उसकी आप सही तरीके से जांच करें। एक दो रुपए, तीन चार रुपए, अगर पांच छह रुपए कम होते हैं तो आप तुरंत उस पर कार्रवाई करें, तुरंत शिकायत डालें। तो कल आपके खाते में जो pension आएगी April की Sparsh के थ्रू, दोस्तों आप नीचे कमेंट करेगा, बिल्कुल एग्जैक्ट बिल्कुल सही मिलनी चाहिए, 50% डीआर के साथ। जो आपकी बेसिक pension है उसका 50% करके जो अमाउंट आएगा वही आपकी बेसिक pension पे ऐड होगा। अगर जो एफएमए ले रहे हैं तो वो पैसा भी जुड़ जाएगा, यानी आपका जो टोटल अमाउंट आएगा pension का वो आपको सही से चेक करना है। तो कल आप मुझे बताइएगा जब आपकी pension आपके खाते में आती है, क्योंकि दोस्तों मैं सिर्फ एक पेंशनर का ख्याल नहीं रखता, मैं सब पेंशनर्स का ख्याल रखता हूं और मैं चाहता हूं कि जो भी आपको चीज मिल रही है वो बिल्कुल ठीक चीज मिले, एक रुपए भी उसमें कम ना हो।
तो कल आएगी आपकी pension Sparsh की तरफ से तीस तारीख को। चलते हैं दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। फिर दोस्तों एक Sparsh का मेसेज ये भी शेयर हो रहा था कहीं, Sparsh Ppo में reflected after six to seven month in Sparsh portal, kindly check regularly in portal. दोस्तों इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था कि जिनके पास Sparsh की तरफ से ये मेसेज आता है कि उनका Ppo जनरेट हो गया, तो दोस्तों उन पेंशनर को लगातार Sparsh पोर्टल पे अपना Ppo चेक करना है, कहीं उनका Ppo शो तो नहीं हो गया। लेकिन जो Sparsh बताता है, pcda बताता है, वो लगभग बताता है छह से सात महीने। छह से सात महीने बाद आपका corrigendum ppo इशू होता है Sparsh पे। तो इतना तो आपको वेट करना पड़ेगा अगर आपने डेटा करेक्शन के लिए दे रखा है या फिर आपने अपनी कोई pension सुधार के लिए दे रखा है। अगर pension revision के लिए दे रखा है, कुछ चीजें गलती हैं, उन सब में सुधार के लिए अगर आपको corrigendum ppo चाहिए तो उसके लिए आपको छह से सात महीने यहाँ पे वेट करने होंगे, तभी आपका corrigendum ppo जनरेट होगा। तब तक आप वेट करिए। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों सोशल मीडिया पे एक और खबर आ रही है और वो आ रही है एट सीपीसी पर। अभी एट सीपीसी पे भारत सरकार का कोई प्लान नहीं है, कुछ अभी भारत सरकार ने किया नहीं है, लेकिन फिटमेंट फैक्टर पहले से ही आ रहे हैं सोशल मीडिया पे। बताया जा रहा है कि आपकी pension नए फिटमेंट फैक्टर के आधार पे इतनी हो जाएगी, जैसे कोई नायक है बीस एक सौ सात ले रहा है तो उसकी पैंतीस हजार चालीस हजार पहुंच जाएगी एट सीपीसी में। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, सोशल मीडिया की खबरें यहाँ पे बता रही हैं। तो दोस्तों अप्रॉक्स यहाँ पे फिटमेंट फैक्टर बताया गया है एट सीपीसी के लिए 1.85 से लेके 1.96, या तो 1.85 या फिर 1.96, यानी सेवन सीपीसी का जो 2.57 था उससे कम ही यहाँ पे बताया गया है कि एट सीपीसी में आपको फिटमेंट फैक्टर मिले। और इसके आधार पे यहाँ पे बेसिक पे दिखा रखी है कि एट सीपीसी में कैसे आपकी बेसिक पे होगी। दोस्तों अभी ये सिर्फ अनुमानित है, कोई कंफर्मेशन नहीं है इसका, लेकिन मैं आपको इसलिए बता रहा हूं, ये जानकारी मैं आपको इसलिए दे रहा हूं क्योंकि काफी पेंशनर मेरे से पूछते रहते हैं, कभी कमेंट करते हैं, कभी फोन करते हैं कि सर ये टेबल आई है एट सीपीसी की, इसमें कितनी सच्चाई है, क्या है, तभी मैं आपको समझा रहा हूं। अभी कोई सी भी टेबल ऐसी आती है तो उसमें आपको बिलीव करने की जरूरत नहीं है, वो एक अनुमानित हो सकती है, अप्रॉक्स हो सकती है, जिसका रियलिटी से कुछ लेना देना नहीं है। जी हाँ दोस्तों, तो सिर्फ आप समझने के लिए ऐसी रख लीजिए, या तो आप इसे आप फेक भी बोल सकते हैं, लेकिन दोस्तों ये अप्रॉक्स रहती है, जरूरी नहीं है यही मिल जाएगा, जरूरी नहीं है। इसलिए हमें अभी वेट करना पड़ेगा जब तक कि भारत सरकार एट सीपीसी पे कुछ करती नहीं है। तो इसलिए इन चीजों को हम रियल नहीं मान सकते हैं, सिर्फ देखने के लिए बस अच्छा है कि, कि हमारी कुछ बढ़ रही है इसमें, बस देखने के लिए, लेकिन रियलिटी से इसका कोई लेना देना नहीं। बताया जा रहा है 1.85, 1.96 यहाँ पे हो सकता है एट सीपीसी में। अब ये तो भगवान मालिक है कि भारत सरकार एट सीपीसी देगी या नहीं देगी, ये तो आगे समय बताएगा। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियां थी जो मैंने आपको समझाई। I hope सारी जानकारी आप अच्छे से समझ गए होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारियां अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। Thank you so much.